नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरी YouTube channel advance technology पर। दोस्तों, आज के इस video के अंदर हम cpap machine के बारे में पूरी डिटेल से बात करेंगे, तो video को पूरा देखिए। और इस video को देखने के बाद अगर आपको कोई भी क्वेश्चन हो तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें और मेरे video को लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करें। मेरी चैनल पर आप नए हो तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं ताकि मेरे हर एक नए video की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। दोस्तों, इस video के अंदर हम चार टॉपिक को कवर करेंगे। सबसे पहला रहेगा cpap क्या है, दूसरा है cpap का यूज क्यों और कहाँ करते हैं, तीसरा है cpap का यूज नहीं किया तो क्या हो सकता है, चौथा है cpap कैसे काम करता है, पांचवा है cpap का यूज किसको नहीं करना चाहिए। दोस्तों, cpap क्या है? cpap का पूरा नाम है कंटिन्यूअस पॉजिटिव एयरवे प्रेशर, यानी कि ये एक मशीन है जो नॉन इन्वेसिव थेरेपी हमें देता है। एक पूरा मास्क होता है, फुल फेस मास्क या नेज़ल मास्क, उसको हमारे चेहरे पर हम बेल्ट की मदद से पहन लेते हैं और मशीन हमारे एयरवे के अंदर एक कंटिन्यूअस पॉजिटिव प्रेशर बना के रखता है ताकि हमारा एयरवे कोई भी कंडीशन में बंद ना हो और हम आसानी से ब्रीथ कर सकते हैं। cpap machine का यूज obstructive sleep apnea को ट्रीट करने के लिए किया जाता है। तो दोस्तों, सबसे पहला हमारा सवाल रहेगा obstructive sleep apnea किसे कहते हैं। जब हम सो रहे होते हैं तब हमारा एयरवे बंद हो जाता है, यानी कि हमारा एयरवे ब्लॉक हो जाता है। उस टाइम हमारा ब्रीदिंग रुक जाता है, तो सोते समय एयरवे ब्लॉक हो जाता है, उसे obstructive sleep apnea कहा जाता है। तो दोस्तों, cpap machine का यूज करके हम ये प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं, क्योंकि जब हम obstructive sleep apnea के अंदर cpap machine का यूज करते हैं तो cpap machine हमारे एयरवे के अंदर एक कंटिन्यूअसली पॉजिटिव प्रेशर बना रखेगा। उसके कारण ये होगा कि हमारा एयरवे कभी भी बंद नहीं होगा और हम कंफर्टली सो सकते हैं cpap machine का यूज करके। तो इस तरह से cpap machine का यूज obstructive sleep apnea को ट्रीट करने के लिए किया जाता है। दोस्तों, अगर हम cpap machine का यूज नहीं किया तो क्या हो सकता है? सबसे पहले जिसको obstructive sleep apnea का प्रॉब्लम है उसको डॉक्टर cpap machine use करने की सलाह देता है। अगर हम cpap machine का यूज नहीं करते तो जब भी हम सोते हैं तो कुछ समय के बाद हमारा एयरवे यानी कि ब्रीदिंग का रास्ता बंद हो जाता है और हम अचानक नींद से उठ जाते हैं। और ऐसा पूरी रात में काफ़ी बार होने से हमारा दिमाग हमें कंटिन्यूसली जगने का कमांड देता है और ऐसा कमांड हमको पूरी रात में सैकड़ों बार दिमाग देता रहता है। तो इससे क्या होगा कि हमारी नींद हमें पूरी नहीं मिलेंगी, उसके कारण सुबह हमारे सभी दैनिक कार्यों में हम थकान को महसूस करेंगे।
और दोस्तों ऐसा एयरवे को बार बार ब्लॉक हो जाने से ऑक्सीजन की मात्रा लंग्स को पूरी तरह से नहीं मिलती, उसके कारण ब्लड के अंदर ऑक्सीजन का लेवल कम हो जाता है और कार्बन डाइऑक्साइड का लेवल बढ़ जाता है। दूसरा दोस्तों ब्लड प्रेशर भी बढ़ जाता है और साथ में हार्ट रेट भी बढ़ जाता है और ऐसा होने से स्ट्रोक का भी प्रॉब्लम हो सकता है और हार्ट फेल्यूर का प्रॉब्लम भी हो सकता है। तो दोस्तों cpap machine का यूज नहीं करने से हमारी बॉडी के अंदर काफ़ी सारे एबनॉर्मालिटी हो सकते हैं। तो डॉक्टर जिसको cpap machine यूज करने की सलाह दी है उसको कंपलसरी cpap machine यूज करना है, क्योंकि वो अगर cpap machine यूज नहीं कर सकता तो उसके लिए काफ़ी डेंजरस हो सकता है।
अब दोस्तों हम बात करेंगे कि cpap machine कैसे काम करता है। दोस्तों सबसे पहले हम हमारा नॉर्मल ब्रीदिंग का कुछ अभ्यास कर लेते हैं। जब हम नॉर्मल ब्रीथ करते हैं तो इस तरह से हमारा नॉर्मल ब्रीथ चलता रहता है। ये है नॉर्मल ब्रीथिंग, ये है हमारा इन्हेलेशन, ये है हमारा एक्सहेलेशन। मतलब हम जब श्वास लेते हैं तो इस तरह से और श्वास निकालते हैं तो इस तरह से हमारी पैटर्न बन रही है। जब हम दोस्तों नॉर्मल ब्रीथ करते हैं तो हमारा एयरवे में कोई ब्लॉकेज नहीं होता है, हमारा एयरवे ओपन ही रहता है। तो इस तरह से हमें कोई एक्स्ट्रा पॉजिटिव प्रेशर की ज़रूरत नहीं पड़ती है। लेकिन जब हम obstructive sleep apnea है, हमें ऑब्स्ट्रक्ट आ जाता है तो फिर एक पॉजिटिव प्रेशर की ज़रूरत पड़ेगी। जैसे कि यहाँ पर हमने पाँच का जो प्रेशर है, ये जो प्रेशर है वो हम cpap का प्रेशर दे रहे हैं, मतलब कंटिन्यूस पॉजिटिव एयरवे प्रेशर हमारे एयरवे के अंदर पाँच का प्रेशर कंटिन्यूसली, ये जो प्रेशर है वो कंटिन्यूसली बना रहेगा, तो हमारा ब्रीथिंग यहाँ पर इस तरह से होगा। तो दोस्तों हमारे एयरवे के अंदर ये जो प्रेशर है वो कंटिन्यूसली पाँच का प्रेशर बना रहेगा, उसके कारण हमारा जो एयरवे है वो ब्लॉकेज नहीं होगा और वो एयरवे हमारा कंटिन्यूसली ओपन होगा। दोस्तों ये जो प्रेशर है वो शुरुआती प्रेशर पाँच से शुरू होता है। अगर आप पाँच के अंदर भी डिस्कम्फर्ट फील कर रहे हो तो फिर बढ़ा के आपको छः करना है, सात करना है, फिर आठ या फिर नौ, दस, इस तरह से आपको करते जाना है। जहाँ पर भी आप कंफर्ट फील करो वहाँ पर आपको रुक कर वो प्रेशर कंटिन्यूसली सेट करना है। तो आपको अगर दस का प्रेशर सेट किया है तो वो आपके एयरवे के अंदर कंटिन्यूसली दस का प्रेशर देता रहेगा। उसके कारण क्या होगा कि आपका एयरवे बंद नहीं होगा। तो दोस्तों ये जो प्रेशर है वो शुरुआती पाँच से होता है तो छः, सात, आठ तक लगभग आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। ज़्यादा प्रेशर रखना भी मुश्किल के बाद है, उसके उससे काफ़ी सारे डिसऑर्डर पैदा हो सकते हैं। जैसा आपको डॉक्टर सलाह ले देता है उस हिसाब से आपको प्रेशर को सेट करना है।
अब दोस्तों बात करेंगे cpap machine किसको यूज नहीं करना चाहिए, तो respiratory arrest, unconscious, agonal respiration, pneumothorax, hypovolemic shock, actual MI with hypotension, chest trauma, persistent nausea and vomiting, upper GI gastric surgery. ये दोस्तों मैंने जो बताया है, अगर इसमें से कोई भी प्रॉब्लम हो तो cpap machine का यूज नहीं करना चाहिए, क्योंकि इस कंडीशन में cpap machine का यूज करने से दूसरा प्रॉब्लम भी हो सकता है। तो दोस्तों इस कंडीशन में अगर cpap machine यूज करना है तो डॉक्टर की सलाह तुरंत लेनी चाहिए। दोस्तों यहाँ पर मैंने इस video के अंदर cpap machine की पूरी डिटेल से बात की है। अगर फिर भी आपको कोई भी क्वेश्चन हो तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें। दोस्तों मेरे ये video को प्लीज़ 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 लाइक ज़रूर करें और दोस्तों के साथ शेयर करें, और मेरी चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं ताकि ऐसे हर एक video के नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। मिलते हैं दोस्तों ऐसे नए video के साथ, तब तक के लिए वंदे मातरम।